शिव कुमार वर्मा ट्रेडर्स चैनल पर आप सभी दर्शकों का स्वागत है चाहें तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन ज़रू दबाईएगा प्लीज कंसल देओर फाइनेशल अब्राइजर बिफॉर इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग चैनल का 5x5 rule आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा एक स्टॉक पर या एक सेक्टर में ज़्यादा ओवरेट मत होईएगा हमारे हिसाब से एक पर्टिकुलर स्टॉक में चाहे वो रिलाइन्स इंडस्ट्री हीज क्यो ना हो रिलाइन्स पावर की लेटेस्ट खबर और साथ साथ में आज जो पावर सेक्टर में गिरावट आई है उसका इसके ओपर क्या इंपेक्ट होगा GTL Infrastructure के बारे में भी बात करेंगे और देखेंगे टेक्निकली ये स्टॉक आगे के लिए क्या रन्नीती बना रहा है यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें आपको पता ही होगा corporate action जो लिया गया है Reliance Power and Reliance Infrastructure के द्वारा उसमें काफी positive action आएगा अगर वो successfully complete हो जाता है Reliance Power और Reliance Infrastructure के फेवर में रुपीज 13,700 करोर रुपी का दावाट होका है इन्होंने अदानी ग्रूप के against this could be the next big trigger power stock overall आज काफी loss में थे nifty in fact एक point पर 1.5% गिरा वार था और बंध होते होते 0.3% के आसपास जाकर बंध हुआ है power stocks यहाँ पर काफी mix bag रहे जाद तर stock negative रहे हैं यहाँ पर अगर हम बात करें तो गिरने वाले stock में Reliance Power highest 5% के आसपास गिरा है अगर हम अपने review के साथ से बताएं तो यह अब support के काफी नीचे आ चुका है आप चाहें तो इसको अपने portfolio में add कर सकते हैं short term के traders क्या होंगे सही level long term के buy के लिए वो technical analysis के मादिन से बताया जा सकता है तो सबसे पहले अगर हम बात करें Reliance Power का आज का दिन कैसा रहा morning में gap के साथ खुला और in fact इसने काफी opportunity दी है जो लोग exit करना चाह रहे थे जिनको exit के opportunity मिल रही थी आज almost दो बज़े तक काफी exit के opportunity थी पर यह exit के opportunity यहाँ पर exit नहीं in fact आपको lower level पर buying के opportunity मिल रही है क्यों कह रहे हैं ऐसा आइए ज़रा समझने की कोशिश करते हैं थोड़े से technical parameter के business पर अगर हम 50 दे मुविंगर जो की basic long term का एक clear indication होता है यहां से buy signal नमर जुआ है तो यह अगर इसको alloyed wave theory के accounting देखा जाए leg A leg B retrace करेगा और उसके बाद फिर से leg C बनाएगा ऊपर जाने के लिए तो यह momentum जो cross हुआ है यह काफी अच्छा momentum है short term के traders जो इसमें निवेश करना चाहते हैं यहां पर उनके लिए काफी अच्छा support रहेगा 18 रुपे 50 पैसे के आसपास तो जो चाहें current market price से 18 रुपे 50 पैसे के बीच में इसमें काफी अच्छा quantity खरीज सकते हैं short term का target 25 रुपे इसका तैय है हमारे हिसाब से और अगर long term के traders हैं तो आपके लिए जो सही level है वो 14 और 15 के बीच में है थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है बट यह level अगर मिलता ह तो आप इसमें फिर से री entry कर सकते हैं आज का volume को इतना जादा खास नहीं है देखे यहाँ पर करीब करीब आपका 4.8 million share hand exchange हुए है और साथ साथ में अगर बुलिंजर बैंड को देखे तो almost इसने अब mid level को touch कर दिया अठार रुपे 14 पैसे बहुत जल्द यहाँ से bounce back करने अगली क्या यहाँ से reverse करने की कोशिश कर सकता है सूपर 10 का support है 17 रुपे 34 पैसे तो हमारे हिसाब से जो long term के निविशक है उनको कोई घपराने वाली बात नहीं है जब तक यह closing business पर 17 रुपे 30 पैसे के ऊपर कारोबार कर रहा है देखे यहाँ पर इसको हमने मना किया था ख 26 पैसे के आसपास है यहाँ पर इसका और vortex indicator ने अभी भी इसको buy signal maintain करके रखा हुआ है देखे इतने दोने से buy signal generate किया था वो अभी भी इसने as it is maintain करके रखा हुआ है यहाँ पर तो उस parameter के basis पर यह stock काफी अच्छी तरह से poised है उपर जाने के लिए अगला stock के बारे में बा 5G के phone support करने वाले manufacture किये जाने Apple का बड़ा contract हुआ है जो गुजरात के plant में इसका बनाया जाएगा यहाँ पर तो 5G is full of opportunity for construction for telecom sector as well as for infrastructure providing like GTL infra company की तरह से तो यह एक बहुत अच्छा product add कर रहे है revenue बढ़ेगा इससे 5G में profit of tax बढ़ेगा written on capital सब players के लिए बढ़ेगा brokers का view उसको buy की recommendation है और हमारे हिसाब से यह तयारी कर रहा है काफी अच्छे multi-bagger return देने के लिए अगर आप 3 साल का horizon रख सकते हैं इस stock में वेलेशिकी तरह से यह अभी भी fair value range में ही है आप चाहें तो इसको अपने पास खरीद सकते हैं sales तो अच्छी है but margin due to their interest cost as well as depreciation काफी कम रहते हैं तो यहाँ पर इनको काम करना होगा retail innovation देनार के 2-5% limit ही आप को recommend करेंगे अई ज़र चलकर GTL infra का अब हम stock का technical view देखते हैं GTL infra आज 9 रुपे के आसपास बंद हुआ है यहाँ पर slight negative view था GTL infra का और देखें आज इसने लोजो बनाया था 8.50 पैसे के आसपास बनाया था 8.90 पैसे के आसपास और high बना था 9.20 पैसे के आसपास अगर 50 day moving average देखें तो यह करीब उसके आसपास ही घुम रहा है 9 रुपे 18 पैसे 200 day moving बनाया था 12 रुपे तो हमारे इसाब से अच्छा consolidation है यहाँ पर और पहला target इसका साड़े 12 रुपे कर रहेगा यहाँ पर GTL infra हम बात कर रहे हैं GTL infra की सोरी शमाचाएंगे GTL का जो भाव आज बन्द हुआ है एक रुपे 55 पैसे के आसपास बन्द हुआ है लोड सर्कीट पर बन्द हुआ है और यह काफी अच्छा momentum रहेगा stock ने लोड लेवल पर काफी अच्छा momentum दिखाया था यहाँ से support रहेगा और यह एक बार consolidation कर रहा है तो फिर से उपर जाने की त्यारी करेगा हमारे एसाब से यहाँ पर अगर इसको हम थोड़ा सा candle see pattern पर देखें तो volume के basis पर GTL infra आज कोई तकड़ा volume नहीं है इसमें करीब करीब इसमें 6 million share hand exchange में जहाँ पर बढ़ते हुए करीब 121 million share hand exchange में थे तो का भी लगाए जाएगी कि यह current market price से 1.45 पैसे के आसपास काफी अच्छा buying support रहेगा अप्टिक में इसकी bandwidth जो है 43 के आसपास है काफी अच्छी bandwidth हो रहे है वालेटायल स्टॉक रहेगा कुछ time के लिए अभी bandwidth के basis पर MACD को देखे तो MACD ने यहाँ पर buy signal generate करके रखावा है देखना होगा यह क्या maintain कर पाएगा अगर super trend को follow करते हैं तो super trend के basis पर इसका 1.45 पैसे के आसपास closing basis पर buy signal है RSI overboard zone से नीचे गिर कर 57 हो गया जो कि perfect neutral zone है यहाँ से इसकी अप्टिक की उम्मीद लगेगी हमारे हिसाब से अगर आप alligator indicator को देखे तो main support जो रहेगा 1.37 पैसे के आसपास रहेगा as per alligator indicator और साथ साथ में Vortex indicator ने clear बहुत तकड़ा बड़े वाला buy signal generate किया है यहाँ पर जो इसको एक positive territory में रखने की कोशिश कर सकता है हमारे हिसाब से stock को तो यह अच्छा stock है यह भी आप चाहिए तो इसको अपने portfolio ने 2% की limit पे रख सकते हैं जाहिए जाहिए भारत बाई